नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, चैनल पर एक बहुत ही बढ़िया सा कमेंट आया है। एक सज्जन है हमारे चैनल पे, वो अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करना चाहते हैं, तीन लाख रुपए इन्वेस्ट करके फ्यूचर के लिए monthly income भी जनरेट करना चाहते हैं, उस पैसे को भी बढ़ाना चाहते हैं। तो इस टॉपिक पर आज की वीडियो में चर्चा करेंगे कि अगर आपके पास भी दो तीन लाख रुपए हैं, फ्यूचर में आप फ्यूचर के लिए उन पैसे को किस तरह से आप निवेश करके किस तरह से अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग बना सकते हैं, डिटेल में सब कुछ बताऊंगा आज की वीडियो में। तो सभी लोग वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखेगा और समझिएगा, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। और दोस्तों, आपके मन में भी कोई कंफ्यूजन हो किसी तरह का तो बिल्कुल बेझिझक आप लोग भी कमेंट मुझे कर सकते हैं। कमेंट जिन्होंने किया है इन सर का नाम है सुजॉय बाबू। चलिए सर, आपके टॉपिक पर ही आज की वीडियो बनाएंगे और डिटेल में समझेंगे इस टॉपिक को कि किस तरह से फाइनेंशियल प्लानिंग अपनी बनाई जा सकती है, किस तरह से छोटा सा investment करके फ्यूचर में अपने जो फाइनेंशियल गोल्स हैं उनको अचीव किया जा सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी जो अमाउंट है वो हमारे पास तीन लाख रुपए है। तीन लाख, इन तीन लाख रुपए को ये लमसम करना चाहते हैं, फ्यूचर के लिए इसको लॉक करना चाहते हैं ताकि जब ये बड़ा अमाउंट बन जाए फिर इस अमाउंट से मैं monthly income जनरेट कर सकूं। बहुत बढ़िया प्लानिंग है, इस तरह से बिल्कुल प्लानिंग की जा सकती है। ये क्या कर सकते हैं, इन तीन लाख रुपए को लमसम कर सकते हैं, लमसम investment कर सकते हैं। और देखिए, अगर बहुत ज़्यादा रिस्क वाले फंड्स में नहीं जाना चाहते लेकिन पैसा इक्विटी में ही इन्वेस्ट करना है तो ब्लू चिप फंड्स में इन्वेस्ट किया जा सकता है। S B I blue chip fund यहाँ मैं इनको बताने वाला हूँ, S B I blue chip fund. अब देखिए, एस बी आई का फंड है, बढ़िया फंड है, रिटर्न्स फंड के काफ़ी बढ़िया हैं और ये एक लार्ज कैप फंड है। लार्ज कैप फंड का मतलब है यहाँ जो पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे उस पैसे का मिनिमम 80% पैसा, मिनिमम 80% जो पैसा होगा वो इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में इन्वेस्ट किया जाएगा। यानी कि मैक्सिमम जो आपका पैसा है वो बड़ी-बड़ी कंपनीज के स्टॉक्स में जाएगा। तो यहाँ आपका जो रिस्क है वो इसमें स्मॉल कैप और मिड कैप के मुकाबले काफ़ी कम हो जाता है। रिटर्न्स हालांकि स्मॉल कैप के मुकाबले आपको थोड़े से कम दिखाई देंगे, लेकिन देखिए जितना ज़्यादा रिस्क होता है उतने ही ज़्यादा रिटर्न्स होते हैं। यहाँ रिस्क भी कम है मिड कैप और स्मॉल कैप के मुकाबले, इसलिए रिटर्न्स भी आपको थोड़े कम देखने को मिलेंगे। लेकिन अच्छी बात यह कि आप लमसम कर रहे हैं, थोड़ा सा अगर सेफ रहना चाहते हैं इक्विटी के हिसाब से, तब आप लार्ज कैप फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए, अगर मैं बात करूँ यहाँ एस बी आई के फंड के बारे में, S B I blue chip fund के बारे में, सीधा होल्डिंग्स की अगर मैं बात करूँ, देखिए लार्ज कैप में सबसे ज़्यादा एलोकेशन है इनका 80.89% का। उसके बाद इन्होंने मिड कैप में भी अच्छा खासा एलोकेशन रखा हुआ है 14.
0.75% का। स्मॉल कैप में इन्होंने कुछ भी investment नहीं किया है, अच्छी बात है। और देखिए अगर मैं यहाँ पर फंड साइज़ की बात करूँ तो तिरालीस हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए का फंड साइज़ ये फंड मैनेज कर रहा है। सीधा रिटर्न्स की बात करते हैं, लास्ट के फाइव इयर्स में 16.43% के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं। लगभग साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न्स ये फंड बना रहा है, तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स है। अगर आप इस फंड में तीन लाख रुपए लमसम कर देते हैं, चलिए कैलकुलेटर पर आते हैं सीधा। अगर आप इस फंड में तीन लाख रुपए तीन लाख रुपए लमसम करते हैं, अगर आपको पंद्रह परसेंट के रिटर्न भी मिल जाते हैं, अभी हमें सोलह मिल रहे हैं, सोलह से भी ज़्यादा मिल रहे हैं, अगर पंद्रह परसेंट भी मिल जाते हैं और आप पंद्रह साल के लिए इस पैसे को लॉक कर देते हैं तो तीन लाख रुपए की वैल्यू है वो बढ़कर हो जाएगी चौबीस लाख रुपए। चौबीस लाख रुपए की वैल्यू आपको देखने को मिल सकती है। फिर इन चौबीस लाख रुपए को आप एस डब्ल्यू पी प्लान में लेकर आ सकते हैं। आप चाहें तो इसी फंड को भी एस डब्ल्यू पी प्लान में चेंज कर सकते हैं। एस डब्ल्यू पी प्लान का मतलब है दोस्तों, आप यहाँ हर महीने कुछ ना कुछ पैसा यहाँ से लेते हैं मंथली और आपका पैसा भी इंक्रीज होता है। किस तरह से, सीधा उस पर बात करता हूँ। S W P systematically withdrawal plan, अगर आप चौबीस लाख रुपए इस फंड में इन्वेस्ट करते हैं, चौबीस लाख रुपए, तो देखिए एस डब्ल्यू पी प्लान का एक सीधा सा फंड है कि आप बहुत ज़्यादा यहाँ से रिडीम मत कीजिए। देखिए जैसा कि आपको यहाँ पंद्रह परसेंट का रिटर्न पे हमने कैलकुलेशन करी है, आप इसी फंड पे आगे भी इस पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं। आप यहाँ से लगभग आठ से नौ परसेंट का रिडीम रखिए पर ईयर। उससे क्या होगा कि आपका पैसा ग्रो भी होगा। और देखिए नौ परसेंट का रिटर्न्स ऐसा हम लोग लेकर चल रहे हैं जो इन फ्यूचर अभी देखिए पंद्रह परसेंट पर कैलकुलेशन किए तो नौ तो कम से कम मिलेगा ही। और बल्कि ब्लू चिप फंड्स हैं, देखिए रिटर्न्स इनके काफ़ी बढ़िया हमें पास्ट में देखने को मिले हैं, तो फ्यूचर में भी अच्छे देखने को मिल सकते हैं क्योंकि जो होल्डिंग्स हैं इनकी वो बहुत ज़बरदस्त है। होल्डिंग्स इनकी बड़ी बड़ी कंपनीज में ही आपको देखने को मिलेगी। अगर होल्डिंग्स मैं आपके साथ शेयर करूं, अगर होल्डिंग्स में शेयर करूं आपके साथ H D F C bank, I C I C bank, Infosys, I T C, L and T, Maruti Suzuki limited, Britannia, तो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज में investment आपका पैसा होगा। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर बहुत ज़्यादा वोलेटाइल्स ये फंड्स नहीं हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि देखिए mutual fund है, रिटर्न्स कम ज़्यादा हो सकते हैं, मार्केट कंडीशन इन फ्यूचर कैसी भी जा सकती है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में हम देखें तो ओवरऑल हमें अच्छे रिटर्न्स ही mutual fund ने अभी तक बनाकर दिए हैं। चलिए अगर आप चौबीस लाख रुपए इसी फंड में मानकर चलते हैं, S B I blue chip fund में ही आप एस डब्ल्यू पी प्लान ले लेते हैं, मंथली, मंथली आपको कितना रखना चाहिए? देखिए चौबीस लाख रुपए नौ परसेंट के हिसाब से आप लगभग लगभग इक्कीस से बाईस हज़ार रुपये महीना यहाँ पर ले सकते हैं ईजिली। इक्कीस हज़ार रुपये महीना आप रखिए। रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, देखिए अभी हमने 15% पर ही कैलकुलेशन करी है। अगर हम एस डब्ल्यू पी प्लान में इन्वेस्ट कर रहे हैं, हालांकि रिटर्न्स तो उतने ही मिलेंगे जितने कि इस प्लान में मिल रहे हैं, लेकिन सेफ साइड इन फ्यूचर हम रिटर्न्स अगर और भी कम कर लें, अगर हम 13% भी रख लें, 13% भी रख लें और 9% का हम रिडीम कर लें तो हमारा पैसा भी ग्रो होगा। ड्यूरेशन कितने साल के लिए पैसे को रखना है, ड्यूरेशन हम 15 इयर्स रख लें आगे और, तो फाइनली पैसे की वैल्यू एक आपको और देखने को मिलेगी, क्योंकि देखिए हमने जो रिडीम किया है पैसा वो 9% के आसपास किया है और मिल रहा है हमें 13% हमने रखा है, हो सकता है कि ज़्यादा ही मिले। कैलकुलेशन थोड़ी सी कम पर ही कर कर चलेंगे। चलिए लमसम पर आते हैं। अगर आप यहाँ पर एस डब्ल्यू पी प्लान पर आते हैं, सीधा एस डब्ल्यू पी कैलकुलेटर में आ जाते हैं। अगर आप 24 लाख रुपए, 24 लाख इन्वेस्ट करते हैं, विड्रॉल पर मंथ 21,000 का मैंने यहाँ रखा है, रिटर्न्स मैंने 13% के रखे हैं और 15 साल के लिए कैलकुलेशन यहाँ करते हैं तो फाइनल बैलेंस जो है वो आपको 41 लाख रुपए का और देखने को मिल सकता है। देखिए इस तरह से प्लानिंग्स अपनी बनानी पड़ती है फ्यूचर के लिए। एकदम से कुछ भी फ्यूचर में मैजिक नहीं होगा, कुछ ना कुछ प्लानिंग आपको ज़रूर बनानी पड़ेगी। जैसे कि सर ने बहुत बढ़िया तरह से कमेंट मुझे किया, 3 लाख रुपए से शुरुआत की, 3 लाख रुपए को अगले 15 साल के लिए हमने लमसम करके छोड़ दिया। उन 3 लाख की वैल्यू बनी 24 लाख रुपए। फिर 24 लाख रुपए से हमने 21,000 रुपये महीना की यहाँ से विड्रॉल किया अगले 15 साल तक, और फिर भी हमारे पास लास्ट में लगभग 40 लाख रुपए की वैल्यू बची। तो ये सब प्लानिंग्स हैं। अगर आप लोग भी अपने फ्यूचर के लिए कुछ प्लानिंग्स करना चाहते हैं और किसी तरह का कोई कंफ्यूजन आपको लग रहा है तो बिल्कुल आप लोग भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपके टॉपिक पर भी वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो मुझे दोबारा कमेंट कर सकते हैं, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन ये नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।